हलो स्टppe तो अभी मैं आप बताने जारा हूं कि ईसेंट्री defend ंजर लृञ तो इसके बीसे बताने सपह हैं सुड़ोफोर्स के टाइब्स की बात कर रहते हैं शूर। फोर्स बसीकली कि कुछ टाइप से होते हैं जैसे सूडो फॉर्स के एक और टाइप है जिसकों बोलता है सूडो फॉर्स यह सूडो फॉर्स ओ है जो की टॉंसलेट्री फ्रेम से डबलब होता है जो की सीज़े ऐसे जा रहा है इसे सिर्फ एसलेट हो रहा है वह कोडिनेट से सूडो फॉर्स इबलब होता है जिसको मैं लॉज आफ मोसे बता चुका हूं कि इसकी वैलू किस पर बढ़ाती है माइनस में के बढ़ाती है अगर एक रिफ्रेंस फ्रेम एसलेट यह से कर रहा है उससे अगर तुम किसी शूडो फॉर्स की जरुर्रत पढ़ती है उस्टुली फोर्स माइनस एमक बाषबता है ते ट्रांसलेटरी फ्रेम से डवलब होती है गजकी रोटेटरी नहीं करती है सीथे याइसा कि प्रुर्टेट मतलब ऐसे यह हैं यह ट्रांसलेटरी जो कि रोटेशन मतला में और जो सेंट्रिफ्यूगल और एक गोलते हैं को रियूलेज को रियूलेज फोर्स और यह होते हैं यह जो अब इसकी प्रेशन और अल्रेडी पड़ चुक है तो ट्रॉंसलेट्री फ्रेम से सिर्फ pseudo force develop होता है अगर एक translate tree frame accelerated है तो सिर्फ pseudo force develop होता है सिर्फ pseudo force develop होता है लेकिन यह जो centrifugular correlations है यह rotate tree frame से develop होता है rotate tree rotate tree frame with constant angular velocity तो अगर एक axis एक frame है जो अपनी axis से घुम रहा है जैसे कि मालों यह है यह ऐसे घुम रहा है अपने axis से घुम रहा है तो अगर इस frame से तुम किसी particle के motion का observe करते हो तो उसके भी pseudo force लगेगा लेकिन उसके जो pseudo force लगेगा वो दो टाइप का होगा एक centrifugal एक correlations अब एक important word में फिर repeat कर रहा हो है जैसे कुछ चीज़े मैं यहां लिख लूँगा उसको समरवाइस करूँगा आप ध्याहां से सुनेगा जैसे फस्स टेंग्स एचा रोटेटरी फ्रेम भी एक non inertial reference frame है रोटेटरी फ्रेम भी एक non inertial reference frame है तभी जाके तो pseudo force यह दोनों pseudo force डेवलप हो रहे हैं अगर रोटेटरी फ्रेम ना नहीं होता तो क्या मैं इन pseudo force को दिखा था नहीं है तो फस्स तेंग्स जो मैं बोल सकता हूं इसके अंजर जो प्याद कर सकते हैं हो यह कि रोटेटरी फ्रेम इस आल्सो रोटेटरी फ्रेम यह first point है जो तुम्हें थ्यार बना था दूसरा point मैं कोई सीज़े समझा दा हूं अगर एक से x-axis by-axis तुमने मनाया reference frame जो सिर्फ accelerate कर रहा है सिर्फ यह पहल इसको first लिख लो यह तो इस statement था first सिर्फ accelerate कर रहा है तो इस motion से इस फ्रेम से अगर तुम किसी object के motion का observe कर रहे हो तो उस पे जो pseudo force आता है pseudo force वो बराबर होता है minus m into a vector का तो इस a vector का उल्टा करके minus sign उस object के मास में डिपाई कर लिए तो first जो अपुद्धार मता और already इसको लाजा हो समय पर चलिए से दूसरा जो इंपोर्टेंट है वो यह है कि वो यह है कि अगर माल लो एक एक्सिस है को कोडिनेट एक्सिस है और अब्जर्वर यहीं पर है अलाकि अब्जर्वर से एक हम लोग काम चला रहे होता है जो कि constant angular velocity ओमेगा से घुम रहा है इस ओमेगा इस constant constant तो इस फ्रेम से ओमेगा अपनी एक्सिस पर सिर्फ घुम रहा है और इस इसका acceleration जो यह है तो यह वाला sudo force नहीं आएगा यह वाला sudo force नहीं आएगा लिखे इस फ्रेम से जो अपर दो तरह के और सेंट्रिक सूड़ पॉर्स आएंगे जो फिर्स्ट होगा centrifugal force this is the virtual force या a type of pseudo force तो इसकी value होती है mr into omega square mr into omega square होती है first तमयाद करना है और r क्या है इस rotatory axis से दूरी है इस rotatory axis से उस object की दूरी है r और m क्या है उस object का mass है तो यहां से इस axis से अगर r दूरी पे r दूरी पे एक object है इसका mass m है तो इसके उपर centrifugal force की value इसके बढ़ावर भी mr omega square है यह इस observer को नचर आएगा मतलब इस coordinate axis पे खड़े अबसर रोक लागेगा उस block पे कितने का centrifugal force है mr omega square है m is the mass of object which is in observation r is perpendicular distance of object from axis of rotation and omega is angular velocity of this axis this coordinate axis about this so omega is the angular velocity of coordinate axis r is perpendicular distance of object from axis of rotation m is the mass of object which is in fbd because it's the direction its direction its direction is always always away from is always away from axis of rotation कि यह कोडिने टाक्सिस चाहें ऐसे घुमें चाहें ऐसे घुमें आई सेंट्रिफ्यूगल फोर्स इस आल्वेस अवे इस आल्वेस अवे इस अवे इधार के और वालू कितने होगी mr omega square पर आप तो इस चीज़ को आप इसके अंदर ध्यार रखेंगें अब हम बात करते हैं अगला है कोरियोलीस लेकिन यह हमारे इट जाई के सबस्क्राइब इसकी ज्यादा बात नहीं करेंगें जो कोरियोलीस होता है कोरियोलीस फोस इसकी जो वहल होती है इस एम ट्वाइस आफ एम अब ही क्रोस ओमेगा के ब्रावर होते हैं ट्वाइस से इस ब्लॉक को दखोगे तो इस ब्लॉक की व्लॉक की वेलासिटी कुछ होगी दाट इस ब्रेलेटेब B-relative is the velocity of object with respect to this coordinate axis लिकिन, B-relative is velocity of this object with respect to this coordinate axis और omega vector is angular velocity of this coordinate axis M is the mass of object which is in F-VD और अब आपात करिंगे इसका direction की इसका direction B-relative cross omega E-direction हो तो इसको देहर केंगे बट्या आपिक मेरे सिर्वास में नहीं हमलों डिसकस करिंगे इस बात सेंट्रिक फिर्वाट को तो देख लिए कुछ एक्जाम्प्री के तरह मैं समयाने जा रहा हूं अगर मैं यह कहूं यह question देते हैं एक string है इससे एक block बदा हुआ है जिसका mass M है string का length radius R के बराबर है और यह जो block है इस horizontal plane में angular speed omega से दुम रहा है और यह constant omega से अच्छे एक और बात थोड़ा सब्सक्राइब पीछ आ जाओ इसमें आपने क्या किया पहला reference frame constant acceleration से caution का reference frame सिर्फ एसलेट हो रहा तो pseudo force इतना दिखाएंगे इस condition में आप इसे दिखाएंगे तीसरा अगर यह coordinate axis rotate भी कर रहा होता और साथ में accelerate भी कर रहा होता तो फिर इस frame से अगर किसी particle का motion अबज़ग करते तो फिर तीन हो ही आता तीन हो ही तो इस फ्रेम से रिखना पड़ता तब जाके हमारे आंसर आते हैं जो था अगर एक कौडिनेट एक्सेस है जो अपने एक्सेस पे एंगुलर acceleration एंगुलर ब्रास्टी ओमेगा से घुमर आया है बट एक constant नहीं है वारिंग है तो इस frame से कौन को है सूड़ो फोस आते है इस frame से और साथ मालों accelerate भी कर रहा है तो acceleration के पेसे सूड़ो फोस आएगा मायनस एमेगा बट ओमेगा constant नहीं है तो इस frame से ये दो सूड़ो फोस तो आएंगे centrifugal as well as correluses बट कुछ और भी आएंगे जिसके formula मुझे पता नहीं है तो इस frame से अगर तुम बात करो तो एक तो सूड़ो फोस आएगा मायनस से मेगा दूसरा के आएगा centrifugal आएगा because of rotation तीसरा के आएगा कोरियोलेस आएगा because of rotation और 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 भी आते हैं सुड़ो फोस जोकी unknown होते हैं इनके formula मुझे पता नहीं इसलिए आएगा आता है कि centrifugal के सायाता से अगर तुम्हें question करना हो तो एक सी दिवान गर रखना बहुत जुरुरी है कि उस particle का motion uniform subprimution होना चाहिए omega constant होना चाहिए तब ही जाके omega constant रहेगा तो तुम centrifugal इस सुड़ो फोस और इसके help से कर सकते हैं बट अगर omega varying कर रहा है था तब तो इसका use कर लोगे इसका कर लो इसका कर लो लेकिन तो पता ही नहीं है जब यह पता ही नहीं है तो फिर इस फ्रेम से question कैसे solve करके हम ground frame में कर लेते हैं जो omega vary करता है तो ground frame में जाते हैं वह non-retative frame है उस frame से सिर्फ रियल फोर्स दिखाते हैं और रियल फोर्स के साथ है question कर लेते है ठीक है अब मैं तुम्हें समझाता हूं कुछ question पर आ जा हूँ इसमें क्या है कि एक block है जिसका mass है angular speed omega sumra रसी से बता हूँ है मतलब सब्सक्राइब करो इस string है यहां एक block है और मैं इसे दुमा रहा हूँ है तो कोई पूछे omega constant है तो कोई पूछे कि बताई रसी का तो जब इसकी अब एविडी बनाओगे तो टेंशन क्या दिखाओगे ती दिखाओगे तो तुवर्द सेंटर फॉस्ट क्या दिखाओगे ती बराबर mass m into towards the center acceleration it is r omegas इसका मतलब कि अगर एक रसी से एक पार्टिकल को बात के अगर मैं ऐसे अमारां ऐसे दुमारां तो इस पार्टिकल पे जब फोर्स टुवर्द सेंटर लगेगा जो रसी का टेंशन होगा वो बराबर किस क्या आची mr omegas2 बराबर आना चे mr omegas2 के बराबर आना चे अब मैंने क्या किया इसमें एक एक्स्प्रेबेंट किया वी किया कि मैं भी यहीं पे खणा हो गया और मैं भी अपने आपको इसी एंकिलर्री स्पीट से घुमाना सुरू करते हैं स्प्रर आप इसे गुमाना सुरू करते हैं सूंते रहें मतला ऐसे है यह वंधाle a string है अविश्टर को और अपने आख को ने आए संल कि कि मतलब मेरे आखके सामने इने हमें सब्सक्राइब हमोलेंगे कि ब्लाग यह देख्रों धर्ती घुम रही हैं लेकित तुम धर्ती बख़़े हो तो धर्ती तुमको कैसा ज़रा रही है रस्ट में क्यों रश्णारी यूपि जितना ओमेगा तुम्हारा है नहीं ओमेगा इस अर्थ करें सेंस एंगुलर स्पीड़ अर्थ एंड यू आसे अर्थ एंपेर इंट्रेस्ट बाई तुमको यह अर्थ हा रूप का हुआ जा रहा है इसी जिन के विदेश है अगर मैं एक रस्टी से एक पार्ट की बाद के अगर मैं ऐसे नमारा रहा है तो कि मेरे आख के सामने हमेशा है तो मैं कावला कि देखो इया रुका हुआ है और कभी तो ऐसा आप दिल आये कभी तो एक बड़ी से बाद जो है कि दूब कि दूमको ऐसे लग रहा है कि रस्टी तुब राके सामने है पूलगा यहां था बाग गया यहां पर लेकिन ऐसे अभरी रह्के सामें अभी आके सामे रुका दूसको तो अगर तो अजिसे एसे घुम रहा हूं तो जीस ओमेगा से मेजिए रहा हूं तो चीस ओमेगा से एख़ा हूं तो पाइटिक से पारिक तो अगर इस अब्जर्वर को यह पार्ट की रेश्ट में ज़रा रहा है तो अगर इस अब्जर्वर कहा जाए कि तुम यह बताओ इस ब्लॉक की एल्बीडी बनाओ तो जब इस ब्लॉक की एल्बीडी बनाने के लिए अब्जर्वर जाएगा तो क्या कहेगा तो अगर मैं टेंशन दिखा दिया लेकिन मैं एक नॉन मैं एक रोटेटरी फ्रेम मैं एक रोटेटरी फ्रेम हूं तो मेरे फ्रेम से इसक्यूपर इसके उपर नेट फ्रेम जिरो आना चाहिए क्योंकि मुझे एरेश्ट में जड़ा रहा है तो मेरे फ्रेम से इस पर नेट फ्रेम जिरो आना चाहिए जबकि टेंशन तो एक रियल फ्रेम होता है इसका मतलब हो गया कि इसके उपर एक वर्च्वल फोर्स सूड़ो फोर्स काम करेगा जो कि अगर टेंशन इधर है तो इधर रहेगा आपोजिट डिरॉक्ष्ट अब यह रियल फोर्स नहीं है यह कोई वर्च्वल फोर्स होगा ठीक है जो इस रियल फोर्स के आपोजिट इसको ब्रस को बैलिऍस करेगा एक माइनस दीख दने डी आडuyu एति अविसका मतलब कि जो वर्च्वल फोर्स वह मरों zit Ladla मैं यह कहोँगा कि अगर उस पाकि ते मारो बादस पर नाव्हें कि अई defenders अगर अभर अब र lavender दूर लए तो मुझको यह रच्ट डिला है तो म में कोई दिख्रत नहीं है नेट फॉर जीरो आ रहा है और इसी कि में लों क्या बोलते हैं शेंट्रिफ्यूगल फॉर्स बोलते हैं और बट वो जीरो आएगा उसकी वैलो थी टुए मडी रिलेटिप क्रास हमेंगा अब भी रिलेटिप जीरो क्योंकि तुमको थी ब्लॉक रूख रूखा होना चला रहा है तो तो मैं रिपीट कर रहा हूं दूब़ारा तुमको कि यह बता रहा हूं कि जबी भी तुम्हें सेंट्रिफ्यूगल के स्याता से क्वेश्चन करना है तो कुछ पाटिकुलर इंफोर्मेशन तुम्हें द्यार अपड़ेगा ठीक है तब यह जाके इसके साथा से क्वेश्चन करें और आने वाली चप्टर में देदर इसको और मै जहता हूने और आपे हैं आपके हाँ है अगाँ है हाँ है अटल पोलोम्त प्रोब्स तहब कर लूंज अवित कर दोष अन्युनलेगे सार वित्ससैंगल बढ़न या और्व सन्टुक्त कर दोफूने प्ली कर दो अल्पर्दा आने विते हैं हमें तो बदूने में हैं है वि प्रस्ट तेक है इसके अंदर जो इटी जाही का सब्सक्राइब उसके हिसाब से इसके हिसाब से फस्सक्राइब कि एंगुलर इसपीट कॉंस्टेंट होना चाहिए एंगुलर इसपीड आओ फ्रेम शुल्ड भी कॉंस्टेंट मतलब इसके साथा से सेंट्रीफूगल के साथा से बस्टेंट करना है तो डिवा कोंस्टेंट होना चाहिए तो उस फ्रिम से वो क्षेशन सॉल्व करो तो तुमको यह जो अन्नोन वाला सूड़ो फोस आएगा वो तो पता ही नहीं है जब नहीं पता है तो तुम से मिस्टेक हो जाए इसलिए सेंट्रफ्यूगल के साथ से तुम तभी क्षेशन करना जब हैं दुगलर ब्रस्री क्या हो जाने फूटार कशार लेकिन हम लोग कोशिस करते हैं पता है कि जब मैं फूर से कोसे लिख और तो कौर्योली स्वाले टम भी ना आए इसलिए प्रफ्यूली कि अधितर्फश्राव समय नहीं पर नहीं सो स्कूर्व नहीं करते हैं तो मैं चाहता हुँ की कॉर्यूलैस का ड कि इफ आभी के लिख लेंगे बाकी समझाद मझे रहे हैं अल्सो अल्सो अब्जेक्ट शुट इळख दिए आपिर आभीर आभीर इंभा उ आभी इंभाग आभी इन reminds अई एक सी साफ पूटेशन ह trade कर दो कि अगर हम सकूदिसंट्रफि कि सब्लते हैं हिस्टा है कि ऋेखने या जिस्ट बहुत्वेद nast Show ज्या को इसके ऑनलाल इन होएंग और सकाएंग यह क आप जाए उधार चाहिए थाम लोग को रिली से बच जाएंगे इस डारसन से और अगर जीरो होगा तब तक अधारसन से बचेए पूशिन देखा अगर मैं तुप से यह कौँए सुंतरनक एक्जांपल सोगर हो और लड़ी को तब बता चुका इस एक्जांपल को माल एक प्लेटफॉर्म है जिसकी एंगुलर व्लस्टी ओमेगा है और ओमेगा क्या है को सेंटर यहां से आर दुली पे एक अब्जेक्ट बेठावा है इसका फ्रिक्सन को फिसेंट मीव है मास है तो मैंने क्वेश्चिन में कराया था कुशिए नहीं है यूँजा स्टाइब तो में टूजा तो उस्टाट स्लिप्टब श्तर्ट शीट आपके आप को से स्टेट है अजी विवेश्ट फिस्टी आपके विश्टेव देट प्रिक्सर्ट फिस्टर्ट कर इसकी लिवन जालया इसी पर खड़ोग है अगर तुम भी प्लेटफार्म पे खड़े हो जाओगे तुम भी उसी में तो क्या यह ब्लॉक तुमको इस ब्लॉक के बिडी बनाओगे इस धर्ति पर मैं खड़ा हूं और मेरे आख के सामने यह पानी का बॉटल है तो धर्ति तो ओमेगा से खुम रहा है लुक के टीवीं में गूशा नजा रहा है और में यह मैंत तुम से चाहिए अगर यह अप्जर वर इसी प्लेटफार्म पे खड़ा हो जाए तो इस अब जहरबर को यह ब्लग स्टेशनी नजरा इस्ट एस्टेशनी ले गॉटेशनी नजराए गर तो अगर से इतिशनी स्टे तो यह तो ब्लोग इस्टेसी ने जराना चाहिए या भूबिंग इनवर्ड या आउटवर्ड होगा चाहिए फ्राफ एक्सस का कोई बाद रेश्ट में आगया ना ठीक अगर रेस्ट में आगया अगर तुम इसी ओमेगा से खुम रहो तो इस ओमेगा से ब्लॉक होगा तो तुम को यह ब्लॉक इस्टेस से जराएगा इस फ्रेम्स जब इस ब्लोग को देखोगे दिसकholes प्सुडओ टिखार किदर अगर के के ब्राबर होगा मास M इस ब्लॉग का मास M यह दोरी मान लो और के बराबर है तो अगर यह ब्लॉग का जो बॉटम है अगर यहां पर फ्रिक्शन नहीं होता तो बीकॉज आप सेंट्रिफ्यूगल फोर्स ब्लॉग बीकॉज दूर चलाएगा बटे ब्लॉग दूर नहीं जारा है क्यों क्योंकि इस अरदर रख्यक्स में में फ्रिक्शन काम कर रहा है तो जितना अमेगा बढ़ेगा उतना यह sarcasm पढ़ेगा और जितना एक बढ़ेगा उतना ही स्लिप करने की चांशे ज्यादा है असलिप करेगा जब यह फोर्स इस फ्रिक्शन की लिंटिंग वैलो उसके बाद अगर तुमने ओमेगा को बढ़ा दिया तो फ्रिक्शन तुम्हे रहा जागा Yeah, Omega भड़ गया, यह फॉर्स भड़ गया, अगर यह फॉर्स भड़ गया, था लोग दूर जाए, दूर, विकॉज अट्रिफटक्रफगgार लगया कि ब्लाख कुआ दूर करवाद ओर आ ना सी N-SIN कट गया, और Omega की बल का गया, अटरुट, Mu-G upon R, this is the minimum तो इसका मतलबी है कि जभी हमें क्वेश्चन करना होगा देखे इस क्वेश्चन में क्या है कि यह एक प्लेटफॉर्म है एक सर्कुलर प्लेटफॉर्म है डिस्क है चुकि अपने एक्सिस पे ओमेगा नॉट से गम रही है तो एक सर्कुलर प्लेटफॉर्म है जो कि ऐसे गम रहा है और इसके एक्सिस से आर दूरी पे एक रॉड जिसका लेंद्ध ऐल है मास Mенко आ तो इस तरीका से धिखे कर एसे ये यहां पर राड लगा दिया गया यप कि यहां पर राड लगा दिया गया जांडर है तो कि bringt इसे घ्राषी वाद तो जब इसे घ्राषीeze गोरे लिकलेेजिशे ठेने में से जो होए कि इस इसे शेए जब कि यह रसी दूर इसे रहा है कि यह एंगल धीटा कितना होगा और इस रसी में तो टेंशन डवलप होगा वो किसके ब्रावब जब कि यह दिया गया है कि रसी का जो लेंद है ल वो इस राड का एक्सी से दूरी है इससे बहुत ही कम है बहुत ही कम है तो रेडियस इस वेरी वरी और ग्रेटर तैन लेंधा पिस्टें तो इसको मैंने को तो दो है तो वही मैं कर रहा हूं कि प्लेटफार्म है जिससे आर्दूइप एक राड बात दिया गया है उससे एक रसी बात दिया और अगर इसको उंगलर वे विड़ों में का नॉट से बमार है हो तो पुश रहा है कि इस रसी में टेंशन कितना होगा और यह वाला इंगल ठीटा कितना होगा जब कि मेंसन है कि यह जो रेडियस है इस ग्रेटर ग्रेजन दे लेंधा फेस्टेंग इसको जाओ तो हम बेसिक से भी कर सकते हैं चलो मनों बेसिक से पहले करते हैं उसके बाद सेंट्रिफ्यूगल का हल्प लेंगा तो फस्सिस्टम मैंथड़ वन एंडट इस बेसिक फस्स्टम बेसिक का हल्प लेंगे क्या करेंगे इस आप्जेक्ट की एपीड़ी बनाओ एपीड़ी बनाएंगे तो टेंशन टी तुम ऐसे दिखाऊ गए और एमजी कैसे दिखाऊ गए नीचे और यह वर एंगल कीटा है तो टेंशन टी ऐसे तो वर्टिकलर का ड्रॉप कर दो तो यह जो लाइन आईगी दे पाइर इन फेसे दूरियों महीं यहां से इस इसकीज़न कीज़ी निकालरनी ती आउनिखsis गांए दोर्ट दोर होगा तो इस टोरी यह दोरी ने ने हो झीकिए निग कि लेकि यह मेंसन है कि L से बहुत काम है ति पूरी वैलू अप्रॉक्सिमेट क्या हो तो वह बलने के यहां से लेकि यह अब यह तो center है पाँ ऐंग्लर स्बीट किसे गम रहा है ओमेगा नॉट से गम रहे है तो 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 तूरद ओमेगा नॉट का स्कूरर स्कार सुने तो ती शिन स्कण객 कश स्क्डर convicted वाई में अगर ऐसे घूम रहा है तो त्वार्द इस इंटर फोर्स एक्षिन अम और गास कर वाई में फोर्स बारेंस करों तो नेट फोर्स का एगा जिरो तो फिर T काई कमपरट क्या मलेगा ती कॉस्टट इस इकॉस तो अब इसको इससे डिवाइड कर दो इससे 10 ठीटे की वेलू क्या मिल जाएगी this one is r omega naught का square divided by g इसको इससे डिवाइड कर दिया m सेम कर देगा आगया अब कोई से टेंशन कितना होगा तो इसको इसको square कर देगा अंडरूट करोगे तो इसका square पस इसका square का अंडरूट आजाएगा तो टी आजाएगा यह तो method one था method two जो मैं use करने जा रहा हूं वही मैं कर रहा हूं कि centrifugal help ले रहा हूं centrifugal help क्यों लेने जा रहा हूं बताता हूं वह omega constant है तो मैं चाहूं तो इसके चुर्ण कर सकता हूं चैसरी अगर मुझे पारटेकल कैसा दीखेगा इस अगर मुझे पार्टेकल इस त्रेसरी दिखता है है में कशता हूं इस question को आप centrifugal काहाता से इस डिक्र सकते हूं तो करो इस फ्रेमसिस को देखोगे यह वाल एंगर के ठेटा बच गया संट्रिफूगत कर दिखेगा कि है हमेशा अब देखेगा एक्सी से दूट अक्सी से है न पार्टिकलिया पर तो सेंट्रिफूगल हमेशा एक्सी से दूटी है और किसके बराबर होगा, this is m r omega square, क्यों होगा m r omega square, इस block की इस axis से दूरी वो लगभब तो आ रही है, तो centrifugal क्या होता, m r omega square, लेकिन इस observer को ये particle कैसा दिखेगा, rest में दिखेगा, गुमता हो नहीं, method 1 में तो गुमता हो नज़रा रहा था, लेकिन method 2 में यही particle इस observer को stage नहीं पर नलों में औरikum क्या कैसा से, इसरे अधिन इस प्रक प्रेस्ट्हस में गए का लाओ को उरे स्टेता, खंग ाते रेस्ट्हसमे के दगे अम्दर दहां से दिखेगा, एल सब्सक्राइब, ये क्उग्वर Abgु नहीं सी Expert, प्रद्वफा ृए में अर देखेगर होर मींद ए x x x mn x mnjoga t ka yeh kama utga t sin theta this one is t sin theta minus mr omega square is equal to zero question number two तो t ka yewala t sin theta either mr omega square 0 और why mean force balance t cos theta minus mg जबागा 0 त को से बढ़ एमज़ यह और t sin theta mr omega square यह तो खेर कि आना ही चाहिए था तो जब यह दोने को समय गया इसको सेंटर्फिकल के स्याता से जितरा तुम कुश्यन करोगे ना उचाहो तो बेजिक अप्रोच से तुम कर सकते हो तो पर साम में ज़र होती है यू के उस बेसिक अपरोच बट शुक्क मुलों सेंटर्फिकल सीख रहे हैं इसलिए इसकी स्टेडी कर रहे हैं ओके एक क्वेश्चन और करते हैं यह है सबसक्रोग इस तरीके से एक प्लेटफार्म है और यहां पर एक इक इंकलाइन प्लेट है इसी सर्फिस कर रखागा ऐसा एक इंकलाइन प्लेट में रख दिया इंकलाइन प्लेट इंकलाइन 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 इंगल इस थर्टी सब्ट डिगरी यहां पर एक ब्लॉक है ठीक है यहां पर एक ब्लॉक है क्वेश्चिन में यह है कि अगर ये अंगलर इस पिर ओमेगा नॉट से गुम रहा है तो खुब तेसा गमाओ गे ना तुम पाओगे कि ब्लॉप उपर को स्लिप कर जाएगा उपर को सिलिप कर जाएगा और धेर दिर गमाओगे तो नीचे को राएगा कि यही है इस तरीव चाहिए और यहां पर की इंकलैन प्लाइनकल टमेंट इस और यहांप इंकलाइम भित फिर देज थे कुप तेज़ गमाओगे तो तुम पाओगी ब्लॉप को उपर सरकने की टेंज़सी है तो विए तो क्वेश्चन में यह कहाता है ठीक है और यह कोई है कि अगर उसको दीर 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 गमाओगी बीचे सरकेगा बहुत तेज़ गमाओगे तो उपर सर जाएगा इसका मतलब कि स्टेशनरी होगा जीस केस में ब्लोग इस पर स्टेशनरी होगा ऐसा इंकलाइन धा एसा इंकलाइन ग्रें इसकी ब्लॉप को रखो चोड़ोगे तो सरक जाएगा अब उसकी यांप रखो खूब तेज़ दुमाओगे तो पागनव ऊपर सरक चाएगा तो बशन मों अह कि इस ओमेगा नॉट की वालू कितने हैं फाइंट ओमेगा नॉट सो दैट ब्लॉक विल भी इस्टेस रहे ब्लॉक विल भी इन रेस्ट विट रिस्पेक्ट तो इंक लाइब कि इस ब्लॉक की दूरी है यहां से वो कैपिटल आर कर रहा है कि मैंने का चलो सेंट्रिफ्यूगल का हल्प लेते हैं तो इसके लिए मैंने क्या किया इस ब्लॉक की अबेड़ी बनाई इस इस दिखाए है और यह इंकलाइन है इंकलाइन पर ब्लॉक कैसे रख दिया है यही वह ब्लॉक है टोडियस आर पर है तो मुझे बता नॉर्मल रेक्शिन ऐसे दिखाऊगे एं एम जी इसके कैसे दिखाऊगे एसे डानवर्ड दिखाऊगे और सेंट्रिफ्यूगल फो सब्सक्राइब तो मेंशा है एक्सिस से दूर होता है दूर ऐसे वह बराबर किसका होगा एम आयल इंटू ओमेगा स्क्राइब की बराबर होगा तो ब्लॉक पे आपने सेंट्रिफ्यूगल फोर्स अवे दिखाया है नॉर्ड प्रेक्शिन से दिखाया है एम जी क्रियल फो तुमको तुमको यह अब्जेक्ट इस्टेशिन में सब्सक्राइब तो तुम इंक्लाइन पर खड़े वार उस ब्लॉक को देख रहे तो तुमके लगए वाक्यों ब्लॉक के रएस्ट है तो चलो यह अंगल 37 डिगरी है इंक्लाइन का अगर हर्जेंटर सेंगल 37 है इसके न होरीचेंटर सेंगल 37 डिगरी है तो इंक्लाइन पे जो नार्मल होगा इसका वर्टिकल सेंगल के होगा 37 डिगरी अचुकि इस अब्जेवर को यह ब्लॉक इस स्टेशिन में जरा रहा है क्यों कि वह सेंट्रिफुगल फोर्स इतने का लगा चुका है और उसी ओमेगा से ग कंपने पर दिखाएंगे तो इन कॉस्ट 37 डिगरी माइनस mg इस इक्वल टो जिरो इससे क्या आगे एन कॉस्ट 37 डिगरी जिट्वर्स टुर्स टुक्रमजी पर्श्य नमबर लन यह तो मैंने की थर दैन्स किया वाई नीक्वेशन दिखा था वाई ना अब लिखैंगे एक X में इस N का यह फोर्स क्या एगा N sin 37 इंगल की समय ला साइन कर लाता है this is N sin 37 degree N sin 37 degree towards the center एगा minus MR omega naught का square and that is 0 तो X के डरक्स में नेट 4 0 कर दिया और Y में नेट 4 0 कर दिया क्यों क्योंकि यह object इस observer को इस्टे से नेगरा रहा है तो यहाँ से equation क्या बन गया this is N sin 37 degree is equals to MR omega naught square question में बटो अब क्या करना है तुम को क्या निकालना था omega naught निकालना था इस equation को इस से divide करो जैसे इसको इस से divide करोगे एंसे एंड़ेगा एंसे एंड़ेगा और omega naught आर और जी के टबना आजाएगा ओके एक क्वेश्चन हम लिए यह कि यह यह कुश्चन और करते हैं यह देखें यह बड़ा सा प्लेटफार्म होता है प्लेटफार्म नहीं है इसमें इस तरीके से एक एक से से मैंने एक पुली बाद आए और एक ब्लॉग को ऐसे बाद देंगा हो सब्सक्राइब और ऐसे घिजैजन करण है यह से आपकेस पूरियत को मैं उमेगा से लिए चल्पले में ओडाएग और इसका मश्त के कि अठीख हैने संब सब्सक्राइब यहां से दोनों ब्लॉक का डिश्टेंस एकस से आ रहा है फाइंट टेंशन इन स्ट्रेंश एंड रिलेट एंड रिलेटिव ए रिले ए रिलेट प्यात रिल्यति यह न आ रहा है न प्रिछ्ट्ट रिल्यति य रिलेटिव रिल्या इल्यति श में रेखर्च एंड ग।你在 पृम में इसक परिम्ड इसक्श्र inom कि अ उल्या रlor सक्रश्वित? कर दो सबसे कुर्शन सम्घालता हूं क्या है यह एक्से और इस एक रसी बाद के आपने पुली में यह ऐसा फुली हुर्जेटर पिर्में में है रहा हट गरेप्ली फृष्पेस है और गरेप्ली फ्रीश्पेस में एक मैंने कि एक एकसिस है इसके मैंने रस्स्य बाद कर दिखें ऐसे रस्सबार एक पुली में लेपेटा है बाद रिया से से आफ मैं चलब इसने में करें हों तो ऋड़ो यह थो दोनों ही ब्लॉग इस दोनों लोग इस में में घृणि ने इस पर इतर इसकाश lap देना इसे ग्लिट करें शना कि छेस्ट हो के करी जिएजाटि जाएं बात रियाए फोट में की सिर्फ करें मैं आप यह ना तो इसी एप पुछ है कि समय यह व्रय गुटना और sharpless ब्लाम को तो एक्सलिर्शन किता देखेगा क्योंकि जब तुम ऐसे गुखे हो तुम के लगए है तिरा इसे सरा करें यह ब्लॉट इदर जा रहा है यह ब्लॉट इधर चाहिए ठीक है तो देखिया अब मैं सॉल्व करता हूं इसके लिए मैंने क्या किया तो हम लोग फिर क्या करेंगे सेम काम इस एक्सिस पर खड़े हो जाएंगे और यहां से इसके मोशन को अब्सार्ब करेंगे विसके तुमने उसी ओमेहग्नाट से घुम रहे हों किसे व्लोग व्लग गुम रहे हैं तो इसखेंव से इसके पर सेंट्रिफ्यूगल फोस्ट है और तो तुमको और तुम स्कूंको पुली अगर तुमुआ प्रिया oh मैं अगर तुम भी उसी अमेगा नट इसके फ्रेम से इस ब्लोड पे संठ讲 वाई दिखेगा कि अगर अगर आप Westminster तो mR omega naught square इस क्योंब भी दिखेंगे कितने गा मास्ट न थो मुझेगा 2mR ओमेगा नॉट काश्वेल ऐसा दिखेंगा तो इस फ्रेम से देखो गए तो इस क्यूपर 7 फोर्स ये इस क्यूपर यह प्रास्य ऐसे आ रही है इस ब्लोग यहां पे नॉपर इस इस पर फोर्स इधा रहे है यह इह इधा वोर्स एक सथ्षय एधा पराद बन टेंशन तरह दिए एधार साल्स तो यह से जधा है तो जितना acceleration इसका होगा, अगर यह इधर जाएगा, तो यह इधर आएगा, यह इधर आएगा, क्यों यह बुली तो रेश्ट में है इस फ्रेम से, इसको लगेगा कि इस acceleration से यह ब्लॉक इधर जा रहा है, एक्ञेक् сосément से एप칫 उसी आहीं यह ब्लॉट इदेर आ रहा है तिस पे फॉर्स में कर लिक हो कहें तो मि लिख नस्के हो कि विख ठोगे 2 m R omega 0 का स्क्वाइर 2O2 इस ब्लॉग का मास्ज 2m in tillission 1 इस ब्लॉग पर फॉर्स में कर लिक हो यह थी है यह फ्रस है तो對不對 मैंने सब्सक्राइब को मात स्वेस्ट यह लोग है। इस वाले बहु को भा पोन सब्सक्राइब ओस नुद से नोर्ट नस्थाय पर इस कड्राइब को सब्सक्राइब वहाँ कि आन सुद जो one तो E की बालू कितनी आगी, E की बालू कितनी आगी, M से एम कटेगा, तो नहीं आगा, 1 M कटेगा, 3, तो बनेगा, R omega 0, I square by 3, ये आगे, E की बालू, और इसे 1 को उठाके, तो नहीं आगा, T कितनी आगी, इस M R omega 0, I square, plus M R omega 0, I square by 3, ये वालू is 4 M R omega 0, I square by 3, तो नहीं आगे, E की बालू कितनी आगे, E की बालू मैं, C, आगे, E की बालू को उठाए, को सबस्क्राइब करका इसमें करेंग झाल रह तो यह मैंने किना इसका इसका इन बढसे दिस्पंध're any of 15 ऐसका पर अपर सम्फर्गा करें जम्राएं को में हमेytt DRC यह इसका सेंटर है से इसके कृते fanündर आए हैं और इसो डिस्क है इसका रिडियस के ब्रावर है अब इसके सेंटर से आर नॉट दूरी पे मैंने एक पार्टिक्ल को जस्ट रख दिया और यह उमेगा नॉट की कॉश्चन में पूछ रहा है कि बताईए कि जब इस ब्लॉक हों में आप रिलीज करते हैं तो यह ब्लॉक दूर भागता यह सब्सक्राइब करना तुम अपने हाथ पे रखना ऐसे रख दिया इसको खुबते ऐसे क्षीचना तुम देखो नो दूर यह ऐसे बागता अभी एक अपे रखेंगों को अपने हाथे खुबते हैं देखो ओलगेगा दूर क्वागा की जब इसको भुमाओ के ना यह ब्लॉक दूर को जाए गए तो कुषिन कह रहा है कि जब यह बलॉक इसको छोड़ने वाला होगा उस समय इसकी रिलेटिव लोसिटीं इस डिस्क के फेम मे कि ऑब दूसरा हो जब यह छोड़ रहा होगा उसमें ग्राउंड फ्रेम में इसके विलास्टी क्या में जब आज नहीं कि दीसके बिट्स पर तुम बैठ रहा थे उसी को में लगला तो सेंट्रीफिघल फ्रेम फ्रेम्स ब्लॉक पहला तो सेंट्रीफिघल फॉर्स भी हो गय और समय जाए जाना चाहता हूँ जब यह चोड़ रहे होगा, उस समय कि बना सटी कितनी होगी, मुझे कितनी वेलास्टी इस तरह खी और बना सटी डिसक्ट आप लॉक्टि आप इस ब्लोक तो इसिक डिस्क और कि यह कहिते हैं यूटी व्लक जैसे अब्स जहरु को कि थे ठीन के आफ मेंद देल रहा है कि जिए इसमें यह ऐसे ऑगा तो मैं ऐसे स्पूस्कों लग रहा है कि इसे जानए मैं एस दोए मुस्कों लग psychologist कू जिए इसे वी जा रहा है इथे जा रहा है, क्यूं? क्यों कि मैंा हाथ इसे जारा है, आजारा है. तो इसको लगेगा इस अब्लॉग इधर भी जारा है, और दूर भी जारा है. तो तो हीं दोनौन का resultant इसको ने जाराएगा. अब मुघ्रिय खिला जाराएगा, सिर्फ जूर जारता है. तो देखिए इसको solve करने के लिए मैंने क्या किया कि इसके उपर एक observer को बैठा दिया बैठा दिया और माल लिए किसी time पे यह जो block है इसके axis से इसके axis से x दूरी पे ब्लोग है किसी time पे इस block को माल लिए कि इसके axis से x दूरी पे तो इसके उपर अब इसका motion तुम्हें कैसे निजराएगा अभी निजराएगा सिर्फ इस फ्रेम से तो अगर इसके एक बीड़ी बनाओगे तो centrifugal force को तुम दूर दीखाओगे कितना में आर मेगा स्क्वेर और आर क्या होगा एक्स इस block की axis से दूरी तो mx स्क्वेर तो सिर्फ centrifugal समय कर सकता हूं क्यों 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 कि ब्लोग जो है axis के इनवड और या अभी तो सेंट्रिफ्यूगल की साथ सुमनों कर सकते हैं तो इस ब्लोग की एबिड़ी में सेंट्रिफ्यूगल force m r omega square होगा जो की अगे होगा और सारा surface friction बेस है mu of all is zero तो अगर यह दिस्क है इसके उपर तुमने इस ब्लोग को रखा है इस इस ब्लोग है यह ब्लोग है तो नौर पर रेक्षे उपर को आएगा mg नीचे को चाहेगा और सेंट्रिफ्यूगल force ऐसे लिए तो सेंट्रिफ्यूगल force के विजए से यह ब्लोग जो नहीं हाँ था ऐसे भागता हुआ मुझको नज़र आएगा लेकिन यह जो अब्जर्वर है इसको पता के लिए यह ऐसे आया और यह भी दर भाग रहे तो यह इसके इसके लिए resultant बनेगा ऐसा वाला और तो बीच में ऐसे जा जादा नाज है यह जिए ग्रांक लीमोना होगा जाली मैंने इसमें इस उप्सर्वर के लिए इस आप्जर्वर के लिए मैंने इसके उपर four sequence nx equations square a normal direction पर लिखे गहला Mg के निशे दी साथिया, अलेकि इसकी हमें कोई जरूरर नहीं है, दूसरा यह जब गुरूफ में फासा हुआ हुआ ना गुरूफ में, यह ब्लॉक, इधर से जो फोर्स आएगा, इस यह मतलब नहीं है, इस लिए, ब्लॉक दूर जा रहा है, मिजब तो इस दरूरसम के फोर इस इस इसरेलिटीव एसरेलरोर्शन यह, इस इस अ आबजयक्त को इसका ज़ए जिकलताता हूँ ऑ रहेंदें इसको इधर बेज दो तुस्टे के आप अब देखो दी इसे क्रेशार बेरेक भी रिलेटिब इसकोल तो कि ओमेगा स्क्वैर सहे एकसे डिश्वए उमेगा स्क्वैर एकसे उमेंगे स्क्वैर इस्ट नव इंटरीशिय में अम देहों एकस की वैलो पहले कि जब यही रेडियस आर हो जाएगा जब यह ब्लॉक यहां पाएगा तो उसकी एक्सी सिदुरी क्या हो जाएगा एक्स की वेलों आर पे ब्लास्टी भी आर हो गई अपकर दो इंट्रगेट आंस रगाएगा इसे उपर हो इंट्रगेट थे मैंने लिए आर का स्क्वेर का रहा है ऊंसर एगा उने का ब्रकेट में आर स्क्वेर वाइनस आर नोट का स्क्वैर इससर स्ट अंसर आप फस्सपार्ट इस पहले पार्ट का अंसर है अब चलिए अब मुझे पता करना है यह वाला वी अप्द भ्लोक श्प्रिस पक्र दिग्रान टो इस टुबिस टाह कि अब मैंने कहा है कि इस यह ब्लॉक जब इस बाउंडरी पाएगा बाउंडरी पाएगा तो इधर वाला वेलोस्टी भी रिलेटिव है जो कि इतना आ लेकिन यह जो पॉआंट ए यह उ Twitter उभायर है मतलब अगर यह दूरी capita ल机 और India सब्सक् натा आरे मिए owe खोड़ रहा हूगा वहां इसिट स्पीड मेरीटिव पो जो कि पी ना है और इसकी वेलासिटी कि प्लेटवां पे इसके बाभर है और इस प्लेटवां कि अ जलु प्लेटवां की कि आरमेगा हूगी क्योंकि एक्सिस से आर दुरी पे हैं तो पॉइंट भी सब्सक्राइब कर रहा है से आर मेगा थे व्लासिटी आरोगी तो ग्राउंड फ्रेम में जो नेट व्लासिट ने चार आएगी और यह जो भी की वैलू आएगी जोकी सेकेंड कोश्चन कांसर है इस वन इस अंडरूट आर उमेगा का स्कुरेर प्लस बीर का स्कुरेर अभी यह उठा के प्लेस करना हो तो आज आगा आप से दूसरा लोगी कुछता है कि यह एक्सिस है ना यह तो है और यह बिज़ इस लोगा है यह वाला एंगल ठीटा कितमा है अगरी 10 ठीटा है तो आप 10 ठीटा क्या चैल सक आपार कि कर लिए किर अफ़र को किस एंगल पी जाता हूं जलता इस अब तो इसका और कैसे होगा बता जाए है तो इसका फ्रेम में इस-दिस्क के फ्रेंब में लिस्क रुका होने जारा है पर पर ऐसीिस आतना डिक रहा है सै फिर च shifting चोड़े गें सरी चोड़िए सिंश में उसकी ज व्लस्ती होगी कि धिकान इसी आ रिडिकन हन्या करें यह वाला कुंद के का तनो जाए हुँख प्रजक्ताइल बना के निश्ट देगा है अब हुन्हों पढ़ेंगें बैंकिंग आफ रोड तो बैंकिंग आफ रोड को दो पार्ट में हमनों बाट रहें एक फ्रिक्सलेस बैंकिंग रोड और दूसरा रफ बैंकिंग रोड कि जैसे कि नैसनल है भी डाफ आप जाते होंगे आप देखते होंगे नthose knockiron होता है माणव इसे구 बैंकिंग अधर तो रूड़ा से होनग तो प्रस जुका होता को तो लेना है तुम ऐसे बंगते हैं और अगर तर्प इधर लेना है तो रोड ऐसे बैंक को जाता है तो अब मैं एक ही केस के श्रीपितर रहा हूं पहला केस है केस्वान इस वान इस फ्रिक्शिनलेस बैंक रोड तो फ्रिक्शिनलेस बैंक रोड तो एक बैंक रोड है इस तरीक से यह वला अंगल टेट है यह रोड है है कि अ कुछ एक आइसे था रोड तो टनों तुम्हें आते हो as a अ यह फिर असे बनके फिर इस बनके तार जाएक कि ईसी आयगे है तो जब तुम उधर से देखोगे, तो तुम्हे रोड ऐसा दिखेगा, वही रोड के मैंने एंगल ठीटा दिखाया है, और तुम्हारा साइकील है या जो भी कार है, वो इस होर्जेंटल लेवल पैसे चलेगा, ऐसे हैं, यह नहीं कि ऐसी थोड़ी खालेगा, तुम कार के से तो कार से जाते हैं, इसी लेवल में से लाते हो, रोड पर रहते हो, तो इस बीच में चला रहे होते हो, तो बैंक आगया तो नीच चला रहते हो, नहीं, उसी लेवल पैसे कमते हो, बीच में हो बीच में, तो बीच में ही रहते हो, तो वही चीज जाएगी है, तो देखे, तो frictionless bank roads तो सपोस्कित हुआ कार है या तुमारा bicycle है ठीक है दीक्षील में प्रिक्शन नहीं है और तुमें आ रेडियों से गोना है तो अगर एइज बेडी बनाओगे तो नौर्ब्रीक से दिखाओगे ऐसे दिखाओगे एजनी किसी दिखाओगे ऐसे दिखाओगे का और नॉर्मल का वाटिकल सेलंगर क्या मनेदाएगा ठीटा और Mmm कि नार्मल का वर्डिकल सेलंगर ठीटा है तो नॉर्मल का वरिकल किल झांग और रिचाम्ण करना च्रों मुला किन रडाइस त्सल्ड conjunction तुम्हें आडने बाइन तक वंद आतरो कि एक्ससा जिसके बहुद तुमको गहुँना है एंगल्स बेला सटीविस लमना है इतुम्हार्व की न है तो है कि तुम्हें ऐसे हैं तो आप एसे दिखेगे निए अगर तुमने इसको इस पर रख़ा जो एक आप देखो दो तरीके इसको सॉल करेंगे एक तरीका ही है कि आप क्या करो एक तरह का सेंट्रिकल के साथ अबर दूसरी का एक कि आप बैसिक से कर लो जलोब इसकी स्पीड भी है माल लो बासिकल कि स्पीड भी हो है तो टूबर्स जञीओने कर हो भीड सेंटर अ कम तो रचक्त सरे खाश Thank you तो आप दिखो कि N sin theta is equal to Mb square by R एकी बात है, Mr. Mb square by R, और Y में force balance करतो, Y में तीक्षा बनेगा, N cos theta is equal to mg, यह मैं basic use कर रहा हूं, method 1, तो basic, वहीं सबकों मुसन कर रहा है, सबकों मुसन ऐसे कर रहा है, तो अगर ऐसे सबकों मुसन कर रहा है, तो towards the center net force equals to Mb square by R, और Y में net force 0 होगा, क्यों होगा? कि उसी लबद पर खुम रहा है, तो य में net force 0 होगा, क्योंकि Y में तो कोई acceleration नहीं है, लेकिन towards the center acceleration है, 20 square by R, मैं लिखा, N का sine theta, angle के सबकों मुसन कर लाएगा, N sine theta बरागा, Mb square by R, अब इसको divide कर दो, तो इससे क्या आएगा, tan theta is equal to V square by R, tan theta बढ़ा होगा, M sum कर देगा, V square by R, इससे 20 square by R, अब इसको क्या आएगा, 20 square by R, under root of R, G tan theta, अतला, कि अगर तुम्हे R radius पे safe turn करना है, अगर R radius पे safe turn करना है, R radius पे अगर तुम्हें safe turn करना है, बीना sleep किये, बीना नीचे को sleep किये, या उपर को sleep किये, अगर turn करना है, तो आपकी स्पीड इतनी होने चाहिए विपस्ट रूट रजी 10 ठीटा होने चाहिए ज़ा र क्या है कितने रेडियो सो गम रहे है ठीक है और ठीटा क्या है आपकोँ अपीड ज़ायी को अपड़ना पड़ेगा है कि मरे इस्पीड ज़ादा है तो तुम ज्यादा रेडियो सो गमते हो तो इह भी फाम क्या है अगर इस पिड़ ज्यादा है तो तुम्हें ज्यादा रड़ी सुम्हाब आप लिए तो मैं थीड़ बन से बताया है अब मैं थोड़ा सब्सक्राइब को बताता हूं सेंटरी फ्यूगल के सेंटर पर इस ते मैं ने ज़ा किया सुनता रहेगा अगर यह स्पीड भी से घम रहा है तो इसकी जो एंगलर स्पीड आएगी इस बाइसिकल की इस एक्सिस के बाउट वो कितनी होगी दिससे भी अपाना अगर तुम भी इसी पर खड़े होके इसके मोशन को अबजर्ब करो तो रियल फोर्स तो एड और एम दिखे गई बट सें आद तुम बी उसी ओमेगा संग रहे ओओ जी समेगा से सब्सक्राइब तुम को सेटेविकल को कर सॉड़े हो को तुम हमीजाब होंते हैं तो क्या रिसाने गाहिए थिकल करने टो ऑप अद एम रोमेगा काय स्क्वेगा स्वागा वह स्वेड़े एम थागा सॉर्द को बड तो अगर तुमको लग रहा है कि साइकल रुकी हुजए इसका मतलब क्या है कि नेट फोर्स तो हर डारक्शन में जिरो है हर डारक्शन में इसका मतलब कि अगर यह ठीटा है यह नाइन इक्टा है क्या है तो मैं तो fourth balance कि अधर भी कर सकता हूं इदर भी कर सकता हूं कीसी पिलास करने काये लगों इदर करता है यार чист अगर्वाने して-ध E Conference को सब्सक्राइब तेज सब्सक्राइब कर गते हैं में फिर्टान खेंगें संप्राइब कर दो एजियरी जिए इन इन ट्युवलाफ़स मुझी स्क्वेर वाई एक्वेस्टिन नुबर टू इसको दो इक्वेस्टिन दो अनों है इसको इसको डिवाइड करोगे इससे भी स्क्वेर की वैलू है जाएगी अंडरूट करोगता आएगा आजी टैट टेटा इतम से मनगे कि एक इपोटेंट फामुला है तो मही याद कर período किस वह टो किस फरसीव टर अवा हुँआ है। क्षिए कर ओना अगर फ्रिक्शनलेस बैंक रोट पे अगर आपको सेफ टर्ग करना है तो आपकी स्पीड इस हमले गवर्ट करना चाहिए रूट आपको गवर्ट करना चाहिए अगर आपपिशन अगरा आप स्पीड को बढ़ाओ तो तो पिस्पीड बढ़ाओगे तो इस खर बढ़ेगा तो इस प्लॉक को इधर खीचेगा जब इस इस इंकुलाइं करें के पर्लेल श्योमिक करा देगा सब्सक्राइब कर रच को जब इधर कीचेगा इधर कोErसरो बाढ़ेगा इधर मेक कर सबस 실리 हो कि गहले नहीं प्लेगा भीग तो इंक्लाइं से अवे रोड पे तुम दूर जाता आगए इस अबसरबर को और अगर स्पीड कम करोगे तो फिर ये तो यह लागा एलिव दू अगो दूर गोड़ी फिर इंक्लाइं के नीचे के सरकते नहीं दाँडर को तो अगर इस पिड जयदा होगा तो इस observer को तुम अबे जाते या द में पूचह कीं की पे इस पीड कितनी होने जी शेफ टार्म के लिए आंसरी रूट आसी टेकर अगे अमोलों केस टू की श्टेडी करेंगे केस्टू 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 है रफ बैंक रोट रफ बैंक रोट इसमें है कि सपोस्ट करो कि यह वहला एंगल्ट हीटर है तेक्या और यह साइक्लिस्ट है तो इसमें क्या है कि अगर तुम आरेडिस दूंगरो सपोस्ट को आरेडिस भी तुम रहे हो और एंगलर स्पीड ओमेगा है तुमारा भी अपान आर के बराबर यह तुमारी स्पीड भी है तो नॉर्म रेसे तुम ऐसे दिखाऊगे एंजी तुम इधर दिखाऊगे और सेंट्री फ्यूबर फोर्स तुम ऐसे दिखाऊगे अगरेडिस आ रहे तो इम भी स्कॉयर भाई आर के बराबर वही तो है तो मुझे यह बताओ थोड़ा तो इसको आगे बढ़ा दो इनकड़ा रख सब्सक्राइब नार्मल का वर्टिकल से थीटा नहीं बनेगा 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 देखो इटीटा इन नायटी माइनस एटा इपूरा नब्य ती बनेगा थीटा इदिखाए आगज अगर इस स्पीड की बहुत काम होती तिये ब्लोग अगर इसकी स्पीड कम है तो नीचे सकते हो और इस लीड़ के बहुत जयादा है तो से इसके बूरी अगर बहुत जयादा है तो इसको उपर खीचेगा तो इस बहुत कम है तो निचे सब्सक्राइब तो देख हैं तो अब मैं मैं मीनिम और ये सबसे पहले में नोब लोगी मिनम करेंगे तो यह तो फ्रिक्शिन प्रॉस धर आये गा ऊपर के उपर को दिखा गए तो कम से कम आन नीचे जाएगा तो फ्रिक्शन मैंसेम पर आके नोशेज करेंगा मैक्सिम पाके की से रोकेगा ताकि speed कम है और इसको सरक्रिक से बचाने के कोशिश करेगा तो जब speed कम होगी तो block नीचे सरकना चाहेगा तो friction को उपर देखे इटेज मुव इन्टू और यही speed अगर ज्यादा होती अगर यही speed ज्यादा होती तो block उपर सकना चाहता तो friction नीचे देखता अब मैंने इस block की EBD बना दी N इधर MZ इधर M V सकर भाई यार का centrifugal force इधर और friction force उपर कर अब इस observer को जहांके तुम खड़े हो तुम्हें यह cyclist रेश्ट में ज़रा रहा है तो कहाएगा कि मुझे तो net force हर डारक्स में 0 दिखना चाहिए तो हर डारक्स में ज़रा जिरो करेगा ज़रो इसके लाग जिरो करते है इसके लाग, inclined के लाग तो inclined klung force के आए i.e.e.n i.e.n और M V स्कार भाई का यह कमण्ट का ओनेगा इस M V स्कार भाई यार cost देटर इसका कॉमपनेट इजार और N का तो कमपनेट आएका नहीं क्योंकि 90 दिगरी है और M G का कॉमपनेट इजार आएका M G साइन थेटर इस इपल टो मजी साइन थेटर इसके इसके अलंग आएका निए निए दिगरी है अब उपर और M G सकर वाइयर का यह वाला कमपोनेट इंगल की समयावला साइन कहला आता है यह क्या बनेगा N उपर है तो पलस अब कंप्रेट नीचे एका तो मैनस कर दो मैनस करोगे उदर पेज़गूत इक्वालिटी है एका यह एका इकॉल टू सिर्ज़ कर भाईं सांसे स्युषक और नियुक रोली हुआ हैं जिसकर यहां चली वाला अफरिंग व्याट सिर्ड़ेंगा नट्ड आखकर हैं जिसकी अनुट Сबस्क्वकार करें ओ यह कोर सब्सक्रपा क्रकर एक टेसे बदेखन स्वस्राइब प्लेस करोगें तो मैं जाएगा मूउ इंटु पुछ नहीं दो अनुन यहां पर देखाए कौन से कि एक एक एन अनुन है और एक भी अनुन है बाकी मुझे पता है मतलना मैं चालता हूँ स्पीड निकालना मिनमाम इसपीड निकालना तो एन नहीं मन्नों और भी और नहीं बाकी मुझे पता है तो यहां से एन उठाके यहां पर रखते ना जैसे रखोगे सिंक्लिफाइ करो गैसे वी की व्यालो इतनी आती है और जी ब्रेट में फीन ब्रस्पीड yeah यही जब बात maximum speed के होती है यही फामुला याद रखो यह जब यही बात maximum speed के होती है इक्वेशन सब यही बनेगा तो अंतर क्या होगा कि इसका डायरक समझे लिए अब मीवन फेले उपर था अब नीचे करो गया कोई चलिए यह मीवन को माइनस मीवन कर दो बस बाकी इसमें मीवन तो है निया बस इसी में यहाप माइनस कर दो और इस एन गुठा के फिर प्लेस कर दो और सिब्लिफाई कर दो तो यह जो मैक्समी स्पीड आती है इसकी वैलू हमें याद करना होगा यह आता है अंडरूट आउफ कि आर्जी ब्रेकेट में कि यह मूइज रिप्लेस पाई माइनस नहीं है इस रिप्लेस हो जाता है कि यह जाता है अच्छा इसमें फर्मूले में एक प्रॉलम आगी यह टैन ठीटा माइनस नहीं होगा जब सिंप्लिफाई करोगे तो इसको ठीक है और इसमें क्या होगा ना एक्चिल में यहीं पर तो माइनस रिख्या हो मतलब म्यूंग यह पर तुमने माइनस रिख्या मैंस पीडियों केस में मैंस क्यों राक्सण उबर था जब बढ़ाओ तो ब्लॉक उपर स्लिप करेगा तो फ्रिक्शन नीचा जाएगा राक्सण उल्टा करना मुतलिए हम पर माइनस लगाना है तो म्यूंग को माइनस रिख्या कर दो ते क्या मनेगा मूंग प्लस टैन ठी एक बढ़ा में तो वन अम्यू रिक्रेश राई माइनस में तो मैनस मीर टेंट तो यह है आपका माक्सीन स्पीड का फॉर्मॉला मतलब एक rough road पे अगर आपको टर लेना और safe टर लेना तो minimum speed इतनी होने चीए और maximum speed इतनी होने चीए यह धारक आपको सीचे में आपको और बतातू इस formula की अधिकत आपको यहां पर मैं डिक देखा हूं मालोग एक particle है इसको मैंने भी नट माल लेया यह भी धारक अगर इस bicycle की speed भी less than b0 less than b0 है अगर इसकी speed b0 से कम हो तो अगर speed कम होगा तो sleeping नीचे करोगा तो friction की आपको उपर करेगा जब sleeping मीचे करोगी तो friction उपर करोगा तो friction की direction उपर करोगा दापना है दूसरी बात अगर इस speed की वालोग एक्जैक्ली भी नट के बराबर होती है तो उस case में friction zero आता है कि friction ही नहीं आता है देखो friction ले से काम चल जाएगा ना friction ले से काम चल गया अगर इसके बराबर आगे तो और अगर भी के वैलू भी नट से ज्यादा आगए मतलब अगर इसकी speed ज्यादा होगी तो रखना उपर चाहेगा तो friction नीचे तो friction direction नीचे को तुम्हें भी अलग से भी ध्याँ रखना पड़ेगा इस चीसे ध्याँ रखना है अब इस पर बेस्ट होके हम लोग एक सिंपल सा question कर लेता है ठीक है देखें इस question में कह रहा है कि a road is bank for speed 30 meter per second at radius of 10 meters if mu is 0.2 then find speed b for safe turn on road at same radius करा कि एक बैंक रोड है जो की बनाया गया है 30 meter per second के speed के लिए at 10 meter के radius तो अगर उस surface का friction coefficient 0.2 हो जाता है तो उसी radius पे turn नहीं कि इस speed की possible value क्या क्या हो सकती है कितनी है तो जब भी ऐसा question आता है तो important ही होता है कि bank road तो बनाया गया है but bank road 30 meter per second के speed और 10 meter के radius बनाया गया तो अगर आप तो इसमें जब भी ऐसा question देता हो लिखता है कि एक road 30 meter per second के speed के लिए radius 10 meter के इसका मतलब होता है अब मैं क्या क्या करेंगा नहां पर इसके डिफाल्ट केसमें फ्रिक्सनले इस रोल है फ्रीस फॉर्मॉले के इसके आता है इस बीकुटा क्या प्लेस कर दो इससे क्या रिया 30 is equals to under root of R R किसका रावर है 10 जी किसके बरावर होगा 10 into 10 theta इससे 100 से ये 10 को cancel out कर देखो बाहर में स्क्वारिंग करेंगे तो 10 theta की वालू कितनी अब इस नाइट अब मैं क्या किया रहेंगा यहां पर अब भी minimum निकलना पड़ेंगा तो भी minimum के value क्या होती है इस अंडरूट आउफ भी minimum formula में क्या था देखो rg तो r की value क्या है 10 rg ब्रेकेट में क्या है 10 theta minus mu तो 10 theta 9 है 9 minus mu क्या है 0.2 एंड डिवाइड भाई तो 1 plus mu 10 theta तो mu 0.2 into 10 theta 9 यह भी minimum हो आगया अपी पुछे b max कितना है गा तो यह बनेगा अंडरूट आफ rg 10 into 10 यह होता है mu plus 10 theta तो mu 0.2 है plus 10 theta 9 एंड डिवाइड भाई यह आता है 1 minus mu 10 theta it is 0.2 into 10 theta 9 तो यह maximum speed आगया और यह minimum speed आगया तो कोई पूछे इस cancer क्या होगा होगा हम क्या करेंगे b minimum comma b max पी close interval लगा देंगा तो इस close पर भी हो इस boundary पर भी इस boundary पर भी और वीच की सारी value पे safe turn चलता रहे गाट इसी एक question और देखें इसमें है कि ट्रेन की पट्री है और ट्रेन की पट्री की जो 20 की दूरी है वह 1 meter है यह train की पट्री है इसकी और इसकी भी सुरी 1 meter है करें ट्रेन को ट्र लेना इधर with the speed of with the speed of 5 meter per second की speed से 10 meter की radius पे ट्र लेना है तो एक पट्री की height कितना उठा जाए तकि turning safe हो जाए मतलब इस तरीके से हैं तो यह 10 meter है और इस पे टर लेना इधर 5 meter per second की speed से इस वाले पट्री की जो पट्री है इसको कितना उपर की और height दे जाए ताकि यह safe turn कर जाए इस दिखाएंगे एक पट्री पट्री है तो इसको देखो तो तुम्हें ऐसे दिखाएगा पट्री को तुम्हें ऐसे दिखा दिया एक पट्री एक पट्री है यह 1 meter और यह वाला height सब्सक्राइब पूछ रखिए है एक कितना होगा इस एंगल को ठीटा माला लिए तो मैं क्या है साइन ठीटा इस एक ग्वस्ट एच आपांड़ आप साइन ठीटा और एच आपांड़ अब फिटा निकल देता आंसर है जाए सिफ टर्मिंगी इस पीड क्या होता है अंडर इसे से टैन ठीटा की वैलू आजाएगी वन आपांड़ तो क्योंकि यहां से टेन आएगा तो 5 मेंटेटू 1 बाइटू 10 टा 1 बाइटू आगया तो 10 थीटा अगर 1 बाइटू आगया यह 1 है यह 2 होगया तो कितना हैगा रूट 5 तो साइन ठीट पर इसे कायागी 1 आपां रूट 5 तो मैं यहाप भी कर सकता हूं 1 आपां रूट 5 तो ह की बरूँ कहा जाएगी इस वन आपां रूट 5 मेंटर एं दिस वन आपां रूट 5 मेतर अन इस आपको एस तरिगया समयने आपको सेंटरिफ्यूगेल फोर्स के करा है आप आपना मॉडूल अटेम कर सकते हैं त